क्यों लगे थे रणवीर सिंह को 24 थप्पड़? किसने मारा था रणवीर सिंह को? क्या है इस फिल्म को लेकर लेटेस्ट अपडेट? हेलो फ्रेंड्स, मैं श्रुति और आप देख रहे हैं आपका अपना मन पसंदीदा चैनल Bollygrad Studioz. Ranveer Singh की अदाकारी को बहुत पसंद किया जाता है। ये सिल्वर स्क्रीन पर अपने अलग-अलग किरदारों से फैंस को दीवाना बनाते हैं। साल 2018 में रणवीर सिंह फिल्म पद्मावत में नजर आए थे, जिसमें उन्होंने अलाउद्दीन खिलजी का khatrnak role निभाया था। संजय लीला भंसाली के डायरेक्शन में बनी ये फिल्म सुपरहिट साबित हुई थी। पद्मावत फिल्म में रणवीर सिंह का किरदार और खौफनाक लुक काफी चर्चा में रहा। एक तरह से कहा जा सकता है कि उन्होंने अलाउद्दीन खिलजी के रोल में जान फूंक दी थी। यहाँ तक कि रणवीर सिंह को इस रोल को निभाने के दौरान एक दो नहीं बल्कि पूरे 24 थप्पड़ खाने पड़े थे। इसके पीछे एक दिलचस्प किस्सा है। आपको बता दें कि अब रणवीर सिंह जल्द ही the immortal of Ashwatthama film की शूटिंग शुरू करने वाले हैं। इसके लिए उनकी मेकर्स से बातचीत चल रही है। दरअसल फिल्म पद्मावत का एक सीन है जिसमें रजा मुराद रणवीर सिंह को थप्पड़ मारते हैं। अगर आपने फिल्म देखी होगी तो वो सीन आपको शायद याद होगा, लेकिन रणवीर सिंह को उस सीन के चक्कर में 24 थप्पड़ खाने पड़े थे। डायरेक्टर संजय लीला भंसाली को सीन परफेक्ट नहीं लग रहा था तो उन्होंने बार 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 रीटेक करवाए। 24 रीटेक के बाद डायरेक्टर को थप्पड़ वाला सीन परफेक्ट लगा। इस तरह एक सीन करने के लिए रणवीर सिंह को रजा मुराद से कई थप्पड़ खाने पड़े थे। रणवीर सिंह की फिल्म पद्मावत में शाहिद कपूर, दीपिका पादुकोण, जिम सर्भ, अदिति राव हैदरी, अनुप्रिया गोयनका जैसे सितारों ने अहम भूमिका निभाई थी। आपको बता दें कि the immortal of Ashwatthama film में भी रणवीर सिंह का पद्मावत फिल्म में जैसा उनका लुक था वैसा ही इस फिल्म में भी होगा, जो कुछ यूनिक होगा। आपको बता दें कि रणवीर सिंह और आलिया भट्ट की फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी 28 जुलाई 2023 को सिनेमाघरों में दस्तक देगी। इसमें जया बच्चन, धर्मेंद्र और शबाना आजमी जैसे सितारे नजर आएंगे। ये एक लव स्टोरी फिल्म है जिसका निर्देशन करण जौहर ने किया है। इससे पहले करण जौहर ने फिल्म ए दिल है मुश्किल मूवी का डायरेक्शन किया था, जो बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। इसमें रणबीर कपूर के साथ ऐश्वर्या राय बच्चन की केमिस्ट्री की खूब चर्चा हुई थी। अब देखना ये होगा कि the immortal of Ashwatthama film में रणवीर सिंह की जोड़ी सामंथा रूथ प्रभु के साथ और उनका इस फिल्म का लुक कितना धमाकेदार होता है और इस फिल्म की शूटिंग कब तक शुरू होगी ये देखने वाली बात होगी। वैसे आपको क्या लगता है इस फिल्म के बारे में, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और मुझे यानी कि श्रुति को दीजिए इजाजत। नमस्कार।